अध्यापक, गर्मी पाकर चीज़ें फैलती हैं, इसका कोई अच्छा सा उदाहरण दो। छात्र, सर, गर्मी में हमारी छुट्टियाँ दो महीने की होती है, जबकि सर्दियों में मात्र दस दिनों की रह जाती हैं। पति महोदय उदास बैठे थे, लेकिन पत्नी अपनी ही हाँके जा रही थी। अचानक पत्नी ने पूछा, अच्छा यह तो बताओ कि वह कौन सी चीज़ है जो मर्दों को तो पसंद है पर औरतों को नहीं? खामोशी, पति ने गहरी सांस लेते हुए कहा। जेलर जब अभागे कैदी के पास मृत्युदंड का समाचार सुनाने पहुँचा, उस समय वह अच्छे मूड में था। क्या आप मुझे अगले शनिवार को फांसी नहीं दे सकते? उसने पूछा। क्यों, इस सोमवार को क्या बुराई है? जेलर ने पूछा। ओहो, मैं सप्ताह का आरंभ इस बदकिस्मती से नहीं करना चाहता। मैं आज डॉक्टर के पास गई थी, पत्नी ने पति से कहा। उसने मुझे बताया कि पहाड़ पर एक महीना बिताना मुझे बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा। तुम्हारी राय में मुझे कहाँ जाना चाहिए? दूसरे डॉक्टर के पास। गप्पी, मेरे दादा मरते वक्त डेढ़ लाख रुपए छोड़ गए। गरीब लड़का, मेरे दादा तो पूरी दुनिया छोड़ गए। पत्नी पति से, तुम कोई बात नहीं सुनते, एक कान से सुनते हो दूसरे कान से निकाल देते हो। पति, और तुम दोनों कान से सुनती हो और उसे मुंह से निकालती हो। दो क्रिकेट के खिलाड़ी आपस में बातें कर रहे थे। एक ने कहा, मैंने गर्मी के दिनों में एक बॉल में इतना स्पिन दिया कि रगड़ से फैलकर वह बैट्समैन तक पहुंचते पहुंचते फुटबॉल हो गई थी। दूसरा बोला, यह तो कुछ भी नहीं, एक बार मैंने इतना स्पिन दिया कि बॉल बहुत गर्म हो गई और बैट से छूते ही उसने बैट को जलाकर राख कर दिया। क्लब से उस दिन वकील साहब जल्दी घर लौट आए और उन्होंने अपनी पत्नी को दूसरे की बाहों में पाया। अच्छा, क्रोध में कांप कर वे बोले, अच्छा क्या? पत्नी को उनसे भी अधिक क्रोध आया। रोजाना देर से आने की बड़ी अच्छी कहानी गढ़कर सुनाते थे, आज जरा जल्दी आने की भी कोई अच्छी सी कहानी सुना दो। साहब जंगली बगुले के शिकार पर गए, साथ में नौकर था। एक जगह पानी में एक टांग पर खड़े बगुले को देखकर नौकर चिल्लाया, उसे मारिए साहब, लंगड़ा है, भाग नहीं पाएगा। साहब ने हंसकर कहा, देख इसकी दूसरी टांग, और उन्होंने हुश किया। बगले ने बगुले ने दूसरी टांग निकाल ली और उड़ने लगा। साहब ने गोली मार दी।
जब नौकर ने बगुले को पकाया तो उसका मन हुआ कि जरा टेस्ट किया जाए। वह उसे इतना स्वादिष्ट लगा कि नौकर पूरी टांग खा गया। टेबल पर साहब ने देखा कि रोस्ट बगुले की एक टांग गायब है, मगर मूड न बिगाड़ने के ख्याल से वह कुछ न बोले। खाना खत्म कर उन्होंने कहा, तुमने जो बगुला पकाया उसकी एक टांग गायब थी। गायब नहीं थी साहब, आप खुश कर देते तो दूसरी टांग निकाल देता। जेलर ने काल कोठरी खोलते हुए कहा, बंदी, आज तुम्हारा अंतिम भोजन है। जो तुम खाने को कहोगे वह इच्छा पूरी की जाएगी। धन्यवाद, मैं तरबूज खाऊंगा। लेकिन अब तो दिसंबर है। जेलर ने लाचारी दिखाई, अभी तो तरबूज पकने तो दूर रहे, बोए भी नहीं गए हैं। मैं इंतज़ार कर सकता हूँ जेलर साहब। माँ, देखो बेटा, शरारती लड़कों से दूर रहा करो। लड़का, इसी कारण से तो मैं स्कूल नहीं जाता। प्राणी विज्ञान के प्रोफेसर क्लास में भाषण झाड़ रहे थे। मैंने एक मेंढक को ट्रेंड किया। मैंने कहा कूद, तो वह छः फुट कूद गया। मैंने उसकी एक टांग काट दी और फिर चिल्लाया कूद, तो वह तीन फुट कूदा। मैंने उसकी दूसरी टांग काट दी तो वह डेढ़ फुट कूदा। तीसरी टांग काटने पर कूद की ऊंचाई नौ इंच रह गई। चौथी टांग काटने पर मैं गरजा, कूद, वह बिल्कुल नहीं कूदा। इस प्रयोग से छात्रों यह सिद्ध होता है कि मेंढक की चारों टांग काटने पर वह बहरा हो जाता है। दफ्तर की गैलरी में कुछ लोग बैठे थे कि अचानक लाइट ऑफ हो गई। घने अंधेरे में एक जनाना आवाज़ सुनाई दी, यू इडियट, हाथ हटाओ। ओहो सर, मैं आपसे नहीं इससे कह रही थी। दवा का पर्चा लिखने के बाद डॉक्टर ने मरीज से कहा, देखिए बाहर जाकर अगले मरीज मिसेज मीना को भेजते जाइए। मरीज ने बाहर निकलकर वेटिंग हॉल में पुकारा, मिसेज मीना, और दरवाजे से बाहर निकल गया। पचास साठ कदम जाने के बाद पीछे से एक स्त्री ने पूछा, ये तो बताइए हम जा कहाँ रहे हैं? अर्वाचीन इतिहास में वह जोड़ा बहुत प्रसिद्ध है जिसने अपना बारह कमरे वाला मकान साबुन के रैपरों पर मिलने वाले इनामों से सजाया था। वे बड़ी शान से अपने मित्र को दिखा रहे थे कि कितने रैपरों में उन्हें एक कुर्सी मिली तथा कितने रैपरों में एक मेज। मकान देख लेने के बाद मित्र ने बड़ी उत्सुकता से पूछा, लेकिन तुमने तो मुझे बारह कमरों में से केवल पांच कमरे दिखाए हैं, बाकी सात कमरे भी तो दिखाओ। ओहो, वे एक ठंडी सांस भरकर मकान मालिक ने कहा, उसमें हमने साबुन की टिकियां भर रखी हैं।